प्रिये विध्यार्थियों नवश्कार विए अंतिम वर्ष समाज सास्त्र की इस कक्षा में आप लोगों का स्पागत हैं विध्यार्थियों जैसे प्रथम वर्ष और द्वित्य वर्ष में समाज सास्त्र के दो-दो पेपर आप लोगों ने पड़े हैं ठीक इसे प्रिकार से अन्तिम वर्ष में भी आपके दो पेपर होंगे पहला पेपर जो आपके होगा वो है elementary social research और दूसरा पेपर जो आपके होगा होगा वो होगा social thinkers या सामाजिक विचारक कि अगर इन दोनों ही प्रश्न दोनों ही पेपर्स के बारे में अगर मैं आप लोगों को कोई ग्राय देना चाहूं तो मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि आज तक आप लोग समाश्चास्त्र के विश्य में जो कुछ भी पढ़ते आये हैं अब आपको थोड़ा सा पढ़ने का तरीका अपने को अलग रखना पढ़ेगा क्योंकि आज तक आप लोग समाश्चास्र में क्या पढ़ते आये हैं जैसे समाज, समुदाय, समीती, परिवार, विवाह, जाती, महिलाओं की सिति, गरीबी, बेरोजगरी, अपराद इस प्रकार के चीज़ें आप लोग पढ़ते आये हैं, तो उसमें क्या होता भा कि कुछ आप किताबों से पढ़ते थे और कुछ समाज प्रदत जानकारियां आपको पहले से प्राप्त होती थी, तो ऐसे में concept को समझना आप लोगों के लिए उतना difficult नहीं होता था, लेकिन अब क्या होगा, अब चुकि आपको सामाजिक अनुसंधान के बारे में पढ़ना है, और सामाजिक विचारों के विचारों के बारे में समझ करके लिखना है, तो इसलिए आपको अब थोड़ा सा hard work जादा करने के आवशक्ता है, ये मेरा सुझाव आप लोगों से रहेगा हलाकि मैं आपको डराने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, अगर आप इन concepts को चाहें, दोनों ही paper के मैं बात करूँ, अगर आप एक बार इनको ठीक से समझ लेते हैं, तो इनको लिखना बहुत आसान रहता है, और इनमें score करना, comparatively first year और second year के तुलना में, अच्छा score करना second year के अंदर possible रहता है, कैसे रहता है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, रही बात examination के pattern की, तो वो बिल्कुल वैसा ही है, जैसा आपका first year और second year का था, यानकी वही 10 प्रशन आपके आएंगे, दो-दो marks के, जिसमें आपको बिल्कुल to the point answer या तो एक शब्द में या एक line मे देना होता है, इसी प्रकार से पांच प्रशन आपके ऐसे आएंगे, जो कि साथ-साथ अंग के होंगे, जो कि हर एक unit में से कोई एक आपको करना होगा, और इन में वही करीब-करीब एक से डेड़ पीच के अंदर आपको अपना उत्तर जो है, वो सीमित रखना होता है, और मैं इस syllabus को थोड़ा सा brief में discuss करना चाहता हूँ, जिससे कि आपको विशय के बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राफ्त होगी, जो elementary social research है आप लोगों का, elementary social research के अंदर पांच unit हैं आप लोगों के, और इसी तरह से जो आपका second paper होगा, social thinkers, इसके अंदर भी पांच unit हैं, जो elementary social research है, उसके बारे में आपको एक छोटी सी बात पहले ये बताना चाहूँगा, कि मनुश्य के लिए ये कहा जाता है, कि मनुश्य एक बहुत ही जिग्या सुप्राणी है, वो हमेशा उन चीजों को जानने के लिए प्रयास करता है, जिसके बारे में उसको पहले से जानकार नहीं है, यहनकि अग्यात को जानने की जो एक जिग्या सा है, वो मनुश्य में सहज रूप से पाई जाती है, और मनुश्य की इसी जिग्या सुप्रवर्ती का परिणाम है, कि आज जो इतनी सारी research, जो इतना सारा development हमने किया है, उसके पीछे कहीं कहीं मनुश्य की वो अंग्रेजी में कहते है research, research, research में re और search, यहनकी खोजना बार बार खोजना, तो अनुसंधान का अर्थ कहीं में कहीं बार बार खोजने से दिया जाता है, अब मैं यहां एक बात आप से कहना चाहूँगा, बार बार खोजने का क्या तात्परिया, जैसे मान लीजे एगर मे कि अनुसंधान का तात्पर्य है एक विवस्तित और क्रमबद खोज एक निश्चित पद्दती के द्वारा की जाने वाली विवस्तित खोज को ही हम अनुसंधान कहते हैं जब हम वेग्यानिक पद्धती को काम में लेकर के, अगर किसी विशे का अधियन करते हैं, या किसी विशे के बारे में खोज करते हैं, तो वो विवस्तित खोज ही अनुसंधान का निर्मान करती है, और चुकि इस ब्रह्मान्द में जो भी गटनाएं गटित होती है, वो किसी नियम के आधार पर, किसी नियम के अधार पर होती है, और जब हम इन सिद्धान्दों को खोजना चाहते हैं, तो हमें अनुसंधान का सहरा लेना पड़ता है, और यही बात समाज के लिए भी लागव होती है, समाज भी अपने आपने एक जटिल वेवस्था है, एक जटिल निकाई है, और जब हम समाज के बारे में समझना चाहते हैं, तब भी हमें अनुसंधान का ही सहरा लेना पड़ता है, एक वेवस्थित, खोज की पद्दती को हमें काम में लेना पड़ता है, वेगयनिक पद्दती को काम में लेना पड़ता है, और इसी वेगयनिक पद्दती को काम में लेकर कि, जब हम समाज और इसके जुड़ेवे अंगों का अध्यान करते हैं, दोसी को हम कहते हैं फिर सामाजिक अनुसंधान से संबंधित जो आप लोगों का ये पेपर है इसके जो पांच यूनिट है इनको मैं थोड़ा सा संशेप में आपको बताना चाहूंगा आप लोगों का जो फर्स यूनिट है हैं फर्स यूनिट आप लोगों का होगा इक अनुसंधान और सामाजिक सर्वर्इप्षन इनका अर्थ एकि परिभाशाएं इनके उद्देशת और इनकी विशेश्ताओं के बारे साथ नहीं होता है क्या होता है क्यू thoughts shift Ky Option क्यूंकि एक जो ज adapting यह एक चुटा सा टूल है जबकि समाजिक अनुसंधान अपने हों में कितना ही विशद और विस्थृ प्रकारिया टूल है गोना करना को सिद्सक्राइबुर्य की अवधार्णा है डीटेल से बात करेंगे जब हम इसके उपर आएंगे इसके अलावा व्यक्तिक अधियन पद्दती ये भी फर्स यूनिट के अंदर ही हम लोग पढ़ने वाले हैं और साथ ही फर्स यूनिट में जो सबसे महतुपूर्ण बात निकल करके आएगी वो होगा सामाजिक अनुसंधान के चरण सामाजिक अनुसंधान के जो चरण है ये हमेशा किसी ने किसी रूप में परिक्षाओं में पूछा जाता है और दूसरा ये जो सामाजिक अनुसंधान के चरण है वो वास्तव में ये आपको एक प्रकार की जलत प्रदान करते हैं कि पूरे पांचों यूनिट में आपके आप पढ़ने जा रहे हैं इसलिए सामाजिक अनुसंधान का जो चरण है उनको आप बहुत ही द्यान से पढ़ें यह मैं आपको सुझाओ देता हूँ फिर हम आएंगे सेकंड यूनिट के उपर सेकंड यूनिट में हम बात करेंगे वेग्यानिक पद्दती की वेग्यानिक पद्दती और सामाजिक अनुसंधान में इसकी प्रियुज्यता कि इसको कैसे अपलाई करते हैं इसकी जो एप्लिकेबिलिटी है सामाजिक अनुसंधान में उसके उपर हम बात करेंगे जैसा कि अभी मैंने सामाजी कनुसंधान का जो एक इंट्रोडक्शन आप लोगों को दिया था तो उसमें आप लोगों को यह पता चला होगा कि वैग्यानिक पद्दती का एक बहुत ही महतुपूर्ण स्थान है सामाजी कनुसंधान में तो प्रग्यानिक पद्दती की बात होगी इस यूनिट में इसके अलावा इस यूनिट के अंदर हम बात करेंगे उपकल्पना की अवधार्णा की और अंतरवेशिक उपागम इंटर्डिसिप्लिनरी अप्रोच इसकी भी बात हम इस दूसरे यूनिट के अंदर करेंगे फिर आएगा हमारा तीसरा यूनिट तीसरा यूनिट जो है वो तक्तिय संकलन की प्रविधियों से टूल्स और डेटा कलेक्शन से संबंदित है अब देखे जब हम सामाजिक अनुसंधान करना चाहते हैं तो हमें व्यवस्तित रूप से कई प्रकार की जानकारिया चाहिए और वास्तों में वो जानकारिया ही ह हमारे अनुसंधान के निसकर्ष्णों का निर्धारन करती है तो इसलिए यथात जानकारी प्राप्त हो यह बहुत ही बड़ी पूर्व आवशकता है किसी भी प्रकार की रिसर्च की तो इसलिए तत्य संकलन की जो प्रविदियां है वो सही होना भी बहुत आवशक है तत्य संकलन की वैसे तो कई प्रदतियां है लेकिन आप लोगों के सिलेबस में एक तो अब लोकन